नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है Mrunal पटेल और आज हम देखेंगे 22 नवंबर 2020 को इंडियन एक्सप्रेस के अंदर मुझे क्या-क्या काम की चीज़ें लगी। सबसे पहले Saudi अरेबिया द्वारा online G20-Summit का आयोजन हुआ है दो दिन के लिए। वहाँ पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कहा कि हमने एक नया ग्लोबल इंडेक्स बनाने की ज़रूरत है जहाँ पर transparency in governance की बात हो। ये चीज़ आपने खुद से यहाँ से तैयार नहीं करनी है, क्योंकि जब महीना ख़त्म होगा तो अलग-अलग Current Affairs पीडीएफ बनाने वाले जैसे VisionIAS, IAS parliament, Vajiram और बहुत सारे लोग, तो वो अपने पीडीएफ में इसके सारे मुद्दों की चर्चा करेंगे, तो खुद से आपने मजूरी नहीं करनी। अभी सिर्फ हेडलाइन इसलिए देखनी है ताकि हमें याद रहे कि ऐसा कुछ हुआ था। अगर आप तीस दिन की बादाम एक ही दिन में खा लेंगे तो बॉडी उसको एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगी। उसी तरह रोज़ न्यूज़ थोड़ा-थोड़ा पड़ा होगा तो लॉन्ग टर्म मेमोरी में याद रहेगा। पूरे तीस दिन का एक ही दिन आप पीडीएफ देखोगे तो सब याद नहीं रहेगा। That's why. Okay, तो G20-Summit हुआ online Saudi अरब, एक दो लाइन हमको दिमाग में रहनी चाहिए। फ्रंट पेज पे दूसरा मामला है, केरला राज्य सरकार ने केरला पुलिस एक्ट में अमेंडमेंट किए हैं कि अब से कोई भी सोशल मीडिया में कोई ऑफेंसिव पोस्ट करेगा तो उसे पाँच साल तक की जेल और दस हज़ार रुपये तक का दंड होगा। सरकार का जस्टिफिकेशन ये है कि क्योंकि कोरोना लॉकडाउन के चलते लोग पूरा दिन ऑनलाइन लगे रहते हैं तो महिलाओं के खिलाफ और दूसरों के खिलाफ अभद्र टिप्पणियां करते हैं और उन लोगों में डर कम है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट और उसका सेक्शन 66 उसको हटा दिया था, तो आजकल लोग बहुत हेकड़ी में घूमते हैं कि हमको कोई अरेस्ट नहीं कर सकता, इसलिए उनमें डर बिठाने के लिए हमने ये किया है। अगेन वो पेज अपना UPSC mains paper four, वहाँ पर जो रोल ऑफ सोशल मीडिया, उसमें ये सब सोचने वाले मुद्दे हैं, क्योंकि क्रिटिक्स कह रहे हैं कि इस कानून से सरकार अपने ऑपोजिशन पार्टीज़ का और क्रिटिक्स को डराने धमकाने के लिए मिसयूज़ करेगी। खैर, उसके अलावा फ्रंट पेज पे पार्लियामेंट के अंदर अलग-अलग डिपार्टमेंटल स्टैंडिंग कमेटी होती है, विभागीय स्थायी समितियां, उसके अंदर हेल्थ और फैमिली वेलफेयर, उसकी समिति ने कुछ पाया कि कैसे कोरोना के चलते लोगों को तकलीफें आ रही की फाइंडिंग्स, हेल्थ एक्सपेंस बढ़ा है, ओपीडी बंद हो गए हैं तो महिलाओं को तकलीफ आ रही है, डिजिटल डिवाइड के लिए बच्चे पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, सुसाइड का रिस्क बढ़ा है। वैसे तो ये सब आप जानते ही हैं। ऐसे ऊपर ऊपर से बॉक्स क्यों पढ़ने चाहिए, ताकि अपना इंग्लिश इंप्रूव हो। यही चीज़ जब आपने इंग्लिश में लिखनी है आप अच्छे से लिख सके, कम शब्दों में लिख सके। तो फ्रंट पेज पे ये देख लेना, बाकी सब बोल बच्चन चालू है। पेज टू के अंदर अनुसंधान में, पेज थ्री वही state specific news, page four भी स्टेट स्पेसिफिक न्यूज़, पेज फाइव के अंदर भारती सिंह कॉमेडियन गांजे के साथ पकड़ी गई, लेकिन ये सब हमारे लिए बहुत काम का नहीं।
जम्मू कश्मीर के अंदर District Development Council के पोलिंग हो रहा है और वहाँ पर ये फारूक अब्दुल्ला, महबूबा मुफ्ती वगैरह कुछ उसको उसके बारे में शिकायतें कर रहे हैं, लेकिन ये वही ball by ball negative news, not so greatly important. फिर है पेज सिक्स, काम का नहीं सब राशि भविष्य। पेज सेवन, पेज सेवन के अंदर कुछ काम की चीज़ें हैं। पहला, मध्य प्रदेश सरकार ने कुछ दिनों पहले बात करी थी हम Gau Cabinet बनाएंगे, मतलब जो चीफ मिनिस्टर है और उसके सिलेक्टेड कैबिनेट मिनिस्टर जो काउ प्रोटेक्शन के लिए अलग से चर्चाएं करेंगे। और आज से कुछ साल पहले Punjab राज्य सरकार ने तो सेस फॉर काउ प्रोटेक्शन लगा ही दिया था। सेस का मतलब होता है टैक्स के ऊपर लगने वाला टैक्स, उपकर। तो काउ वेलफेयर के लिए Punjab, Chandigarh, Uttar Pradesh, Rajasthan, ये सब लोगों ने अलग-अलग चीज़ वस्तुओं पर Cow Cess लगाया था। और मध्य प्रदेश भी अगर ऐसा करेगा तो वो पांचवा राज्य बन जाएगा। क्या ये चीज़ हमारे के लिए काम की है? UPSC की CDS परीक्षा में अभी नवंबर में पूछा था कि राम मंदिर का आर्किटेक्ट कौन है, तो हाँ, इस टाइप की चीज़ों पर थोड़ी नज़र रहनी चाहिए, at least for the non IAS exams. उसके बाद so that was page seven. Page eight पर लेडी श्रीराम कॉलेज के अंदर फीस को बढ़ाया गया तो एक लड़की ने उसके चलते सुसाइड किया। उसकी लंबी चौड़ी स्टोरी है, बट वो इतना सारी पढ़ाई हमारे लिए काम की नहीं। पेज नाइन कॉलम्स, कॉलम्स के अंदर पी चिदम्बरम ने कॉलम लिखी है कि 1991 से लेके अब तक जो अलग-अलग प्राइम मिनिस्टर थे, नरसिम्हा राव, वाजपेयी, मनमोहन सिंह, Modi, उन्होंने क्या-क्या रिफॉर्म्स लिए और उसमें बेस्ट कौन था। अब ऑब्वियसली वो कांग्रेस की प्रशंसा वगैरह करेंगे, लेकिन कॉलम इसलिए देखना चाहिए क्योंकि उन्होंने बहुत सारे Economic Reforms एक ही साथ गिनवा दिए हैं। Farm laws, labour laws, liberalising FDI, MNREGA, VAT से जीएसटी, एफडीआई इन रिटेल, बहुत सारी चीज़ें। तो उसको आप पढ़िए जब भी ज़रूरत पड़े। Post independent India, economic reforms, mains paper three, ऐसे किधर भी वो सब लिखना हो, you can just quote them chronologically. उसके अलावा सब गॉसिपिंग टाइप ऑफ न्यूज़, जैसे हर रविवार को एक कॉलमनिस्ट कुमी कपूर वो सब सत्ता के गलियारों में क्या चल रहा है, जैसे कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, वो तो दिसंबर में ही पिछले साल पास हुआ था, लेकिन सरकार ने अभी तक उसको नोटिफाई नहीं किया, क्योंकि कुछ लोग ऐसे ही गॉसिप मार रहे हैं कि दो कारण हो सकते हैं। पहला, वेस्ट बंगाल चुनाव के पहले ही लागू करेंगे ताकि और वोटर पोलराइजेशन हो सके, या फिर कि अगले साल 2021 में बांग्लादेश की 50वीं जयंती है फ्रीडम की, उस वक्त प्राइम मिनिस्टर Modi वहाँ जा रहे हैं तो वो नहीं चाहते कि उससे पहले मैं इसको नोटिफाई करूँ और हमारे बांग्लादेश के साथ रिश्ते बिगड़े। एनीवेज, इंटरेस्टिंग रीड कभी-कभी देखने चाहिए। फिर हम डायरेक्टली जंप करें पेज टेन पे, त्रिपुरा, और वहाँ पर Bru समुदाय के कुछ लोगों के सेटलमेंट में कुछ वापस से दंगे और प्रोटेस्ट शुरू हो गए। इसका मतलब ये नहीं हम इसकी बॉल बाय बॉल कमेटी वापस पढ़ना शुरू करें कि ब्रू रेफ्यूजीज़ का मामला क्या है। मैंने आप लोग को कल भी बताया था, प्रोएक्टिवली आपने तैयार करके रखना चाहिए कि वो पूरा मामला क्या था। न्यूज़ आए और फिर सोचने बैठे और एक्सप्लेन सीरीज देखने बैठे, that is not the way to prepare the things. Border issues, internal security, वो पूरा एक साथ में सिलेबस कंप्लीट करो। पेज टेन के अंदर बॉटम पार्ट में global sustainability film awards, England की एक टीवी नाम की संस्था और भारत की कोई संस्था डिफ़िकल्ट डायलॉग्स मिलकर ये दे रहे हैं। अब यहाँ से एमसीक्यू बनाना हो तो वो ऐसा नहीं पूछेंगे कि ये दो संस्थाएं हैं, वो उसका उल्टा कर दें, U N F triple C द्वारा या डब्ल्यू डब्ल्यू एफ द्वारा कोई बड़ी संस्था का नाम लेकर इसका रॉन्ग स्टेटमेंट बनाएंगे। कितनी फिल्मों को ये अवार्ड मिला उसकी लिस्ट तैयार करने का फ़ायदा नहीं, क्योंकि बहुत सारी छोटी छोटी कैटेगरी थी। तो it is not like some national film award की उसमें मेन ये ये चीज़ें। तो बेसिक दो लाइनें हमको याद होनी चाहिए, ग्लोबल सस्टेनेबिलिटी फिल्म अवार्ड्स और किसने दिया तो बड़ी संस्था ने नहीं दिया, छोटी टीची दो संस्थाओं ने बनाया। एक ऑनलाइन लिटरेचर फेस्टिवल हो रहा है, टाटा लिटरेचर लाइव, उससे हमें जी एस फोर Ethics की केस स्टडी मिलती है। मुद्दा यह है कि वहाँ पर लिटरेचर लाइव फेस्टिवल में ऑनलाइन अलग अलग ऑथर्स को बुलाया जाएगा और वो अपनी किताबों के बारे में, लिटरेचर के ट्रेंड के बारे में चर्चा करेंगे। अब ऐसे दो पैनलिस्ट आने वाले थे, लेकिन उन्होंने ये कहा कि हम अपने पैनल की चर्चा के शुरुआत में सभी कॉरपोरेट कंपनियों द्वारा जो शोषण होता है, गलत काम होते हैं, उसके खिलाफ और ख़ासकर टाटा कंपनी के खिलाफ अपना स्टेटमेंट पढ़ेंगे। तो फिर शोज़ के ऑर्गेनाइज़र ने इन दोनों पैनलिस्ट को ही हटा दिया कि टाटा ग्रुप हमारा स्पॉन्सर है तो हम इस टाइप का आपका एजेंडा यहाँ पर अलाउ नहीं कर सकते। तो यहाँ से भी केस स्टडी की अगर ऐसा कुछ होगा तो as a show organiser what will you do, freedom of speech और उसके साथ ये सारे मुद्दे भी। यहाँ पर हमने ध्यान ये रखना है कि when you are organiser of an event that is not a government event, और पर्टिकुलरली जब आप शो के ऑर्गेनाइज़र हैं तो आपके क्या चीज़ें होनी चाहिए, जो स्पॉन्सर कर रहा है उसके भी आपने ख्याल रखना है, जो आपके शोज़ के फॉर्मेट है और इसकी इंटेग्रिटी उसका भी ख्याल रखना है। So how will you balance this things, वो सोचिए पेपर फोर के लिए। थोड़ा नीचे जाए पेज इलेवन, अब उसमें कि भारत के फॉरेक्स रिजर्व पिछले छः आठ महीनों में सौ बिलियन से भी ज़्यादा बढ़ गए हैं, उसकी बॉल बाय बॉल कमेंट्री दी है। कमेंट्री पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि पूरे साल का क्या ट्रेंड रहा वो अगले साल Economic Survey में आएगा तो हमें अपने आप तैयार हो जाएगा। उन्होंने कुछ कारण दिखाए कि भारत का फॉरेक्स रिजर्व बढ़ क्यों रहा है। आपने अगर बैलेंस ऑफ पेमेंट पढ़ा हो तो जब भी हमारे इंपोर्ट कम हो जाएंगे तो अपने आप वो सर जितना आरबीआई ने ट्रांजैक्शन करने पड़ते थे डॉलर के सामने रुपी को स्टेबलाइज रखने के लिए, वो कम करने पड़ते हैं, इसलिए उनको स्ट्रेस कम हो जाता है तो अक्यूमुलेशन बढ़ने लगता है। सो वन रीज़न इज़ हमारे इंपोर्ट्स पहले से थोड़े कम हो गए हैं, क्रूड ऑयल के प्राइस भी इतने ज़्यादा बढ़ नहीं रहे हैं। और तीसरा कारण कि धीरे धीरे ये लॉकडाउन के बाद वापस Economy पटरी पे आ रही है, तो फॉरेन इन्वेस्टर्स वो धीरे धीरे पैसा भारत में अपने डॉलर्स ला रहे हैं। तो इन सब मुद्दों के चलते फॉरेक्स रिजर्व हमारा बढ़ रहा है। फिर पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल, उसके बारे में कुछ अलग-अलग टेक ग्रुप्स ने अपने चीज़ों को रखा है, वो थोड़ा पढ़िए कहीं पर, वो निबंध के अंदर और ये पेपर फोर सोशल मीडिया में ज़रूरत पड़े। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना के बाद तमिलनाडु तीसरा स्टेट बना है जिसने ऑनलाइन गेम्स एंड गैम्बलिंग्स को बैन किया है। Again that is also role of social media और उसके सारे इशू पेपर फोर के लिए, वो आप देखिए। So this is paper page eleven related to economy में ये सब वो लिख रहे हैं। और फिर नीचे दिया गया है कि नवंबर में डीजल कंजम्पशन में पाँच प्रतिशत पहले से कम हो गया है क्योंकि ट्रांसपोर्ट और लॉकडाउन वगैरह है। अब उसकी भी उसने एक्सप्लेन सीरीज़ बनाई, भाई इतना डिटेल में क्या, वो तो कॉमन सेंस छोड़ो उसको। उसके बाद पेज ट्वेल्व इंटरनेशनल रिलेशन, वहाँ पर भी वो सब इधर उधर का बोल बच्चन जारी है। जानने लायक चीज़ों में फ्रांस, फ्रांस के अंदर कुछ ऐसे पहले भी घटनाएँ हुई जब लोन वुल्फ अटैक के नाम पर आतंकवादियों ने या तो किसी सिटीजन को, किसी टीचर को, किसी पुलिसमैन पर हमला कर दिया था। अब फ्रांस सरकार ऐसा एक बिल लाना चाहती है कि अगर कोई जर्नलिस्ट या व्यक्ति सोशल मीडिया में किसी पुलिसमैन का फ़ोटो खींच के अपलोड करेगा कि ये पुलिस वाला बदमाश है या ये मान लीजिए अश्वेतों के खिलाफ कुछ करता है, मुस्लिमों के खिलाफ कुछ करता है और इसको मारो, इस टाइप का कुछ इंस्टिगेशन करेगा तो उसको सज़ा हो सकती। अब इस प्रकार का ये जो बिल आने वाला है उस पर सब एक्टिविस्ट इसका विरोध कर रहे हैं क्योंकि उनको ये लगता है कि पुलिस ऑफिसर अगर कोई गलत भी काम कर रहा हो तो भी मान लो वो किसी को किसी से ब्राइब ले रहा है इसलिए उसको मार रहा है, फिर भी आप उसका फ़ोटो अपलोड करो सोशल मीडिया में और आपको सज़ा हो जाए। तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन ये भी एक मुद्दा बनता है। फिर कुछ person in news, travel writer एक उसकी देहांत हो गया वगैरह। Then you go to page thirteen और फोर्टीन, उसमें सब कॉलम रहती है रविवार वाली मेट्रो लाइफस्टाइल, एक दो पढ़नी चाहिए ताकि मैंने आपको बताया CSAT पेपर टू के लिए अपना थोड़ा पैराग्राफ रीडिंग में काम में आए। पेज फिफ्टीन पर आप जाए तो पता चले अरुण शौरी, उन्होंने किताब लिखी है प्रिपेयरिंग फॉर डेथ और उसका रिव्यू है। ये पढ़ना चाहिए क्योंकि उन्होंने सब बात करी कि मृत्यु होता है, आत्मा होती है, ये सब। तो CSAT पेपर टू में कुछ बार जो ऐसे फिलोसॉफिकल टाइप के आते हैं मुद्दे, ऐसे पैराग्राफ पढ़ने की आपको आदत बने, इसलिए वो देखनी चाहिए। फिर आप जाए पेज सिक्सटीन पे, वैसे स्पोर्ट्स मैंने अब तक आपको बताते रहा था मैं कि स्पोर्ट्स में कुछ काम का नहीं, लेकिन इंटरेस्टिंगली आज काम का है क्योंकि कोनेरू हम्पी जो कि पंद्रह साल की उम्र में एक ज़माने में youngest female grand master champion बनी थी, उन्होंने बात करी है कि चेस के अंदर जेंडर बायस कैसे होता है। उनका ये कहना है कि फ़ीमेल का कंपटीशन सिर्फ फीमेल के साथ होता है, तो उनको जितना रैंक और मार्क्स मिलेंगे वो कभी मेल के सामने आ ही नहीं सकते, तो नंबर वन हमेशा पुरुष ही दिखता है। और दूसरा कि महिलाओं की जो टूर्नामेंट होती है उसमें प्राइज़ कम होते हैं कंपेयर टू मेल टूर्नामेंट्स। तो उनका ये कहना है कि यूनिफाइड या यूनिसेक्स टाइप के टूर्नामेंट्स होने चाहिए, मतलब महिला पुरुष दोनों आमने सामने खेले चेस की टूर्नामेंट, क्योंकि ये कोई फिजिकल स्पोर्ट नहीं जैसा होता है मान लीजिए कुश्ती या क्रिकेट या बास्केटबॉल, जहाँ पर फिजिकल प्राउनेस में शायद उन्नीस बीस का फ़र्क देखे, ये तो दिमाग से ही करना है तो सामने कर सकते हैं। So that is one thing. And second कि महिलाओं को भी पुरुष जितना ही अवार्ड में प्राइज़ मिलना चाहिए, ऐसी कंट्रोवर्सी पहले टेनिस में भी हुई थी। तो मुद्दा ये बनता है, सपोज आप चेस की जो भी बीसीसीआई जैसी इंटरने जैसी नेशनल बॉडी हो और वहाँ पर ऐसी डिमांड आती है, तो नंबर वन क्या आप इसको लागू करेंगे, दूसरा आप इसको कैसे लागू करेंगे, क्योंकि अगर आप ऐसा कुछ करने गए तो पुरुष खिलाड़ी शायद उसका विरोध कर सकते हैं। So how will you go about it, ऐसा Ethics पेपर फोर या इवन इंटरव्यू के लिए प्रश्न, खासकर अगर आपकी चेस की हॉबी हो, तो इन सब पे सोचिएगा और देखते हैं कल ऐसा और क्लिप बन सकता है कि नहीं।